हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? My name is Sarvesh Singh, welcome to you my class. मेरे क्लास को अटेंड करने के लिए सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का भी बटन दबाइए, लाइक करिए, शेयर भी करिए। आज का टॉपिक क्या है? Lamarkism, लैमार्कवाद। ये कहाँ से स्टार्ट होता है? हाई स्कूल से स्टार्ट होता है, इंटरमीडिएट में आता है, B.sc में आता है, नीट के एग्जाम के लिए भी ये कंपलसरी है, अनिवार्य है ये। इसे याद करना, इसे तैयार करना, इससे भी आ सकता है नीट के एग्जाम में। तो तैयार हो जाइए, खासकर इंटरमीडिएट वाले छात्रों और B.sc वाले छात्रों, आपके सिलेबस में है ये, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको तैयार कर लीजिए। तो क्या है इस टॉपिक के अंदर, बात करते हैं सीधे सीधे लैमार्क की। लैमार्क ने एक अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था। वो कौन सा सिद्धांत था? उन्होंने जैव विकास का तर्कसंगत, जैव विकास का तर्कसंगत सिद्धांत समाज के सामने प्रस्तुत कर दिया था। उसकी उत्पत्ति का वर्णन किया था कि जैव विकास के अंतर्गत जीवों में धीरे-धीरे परिवर्तन कैसे होता चला गया और जो सरल जीवों से जटिल जीवों की उत्पत्ति कैसे हो गई, इस बात का ये वर्णन करता है इनका सिद्धांत। ये एक प्राकृतिकवादी साइंटिस्ट थे। इन्होंने इस सिद्धांत के लिए अपनी पुस्तक में राइट किया, अपनी पुस्तक में विशेष रूप से इसका वर्णन किया। उस पुस्तक का नाम क्या है? फिलोसफिक जूलॉजिक। इस पुस्तक में इसका विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। तो अब आइए सीधे-सीधे बात करते हैं कि लैमार्क ने अपने सिद्धांत में कौन-कौन से अवधारणाओं के लिए लिया था, जिसके आधार पर लैमार्क ने लैमार्कवाद के लिए प्रस्तुत किया था, जिसे हम लोग आज याद करते हैं, पढ़ते हैं। तो ध्यान दीजिए, उन्होंने कौन-कौन सी अवधारणाओं का चयन किया था, कौन-कौन सी अवधारणाओं के लिए प्रस्तुत किया था। पहली अवधारणा एनवायरमेंटल इफेक्ट, वातावरण का सीधा प्रभाव। ये दर्शाया था कि प्रत्येक जीव के अंदर वातावरण का सीधा प्रभाव पड़ता है। जिस प्रकार के वातावरण में एनिमल्स रहता है वैसा ही प्रभाव उसके ऊपर अवश्य आ जाता है और इतना परिवर्तन उसके अंदर आ जाता है कि उसकी शारीरिक संरचना में बदलाव आ जाता है, उसके स्वभाव में परिवर्तन आ जाता है और यही परिवर्तन चलता रहता है। इस अवधारणा के लिए उन्होंने चयन किया था, इस अवधारणा के लिए उन्होंने लिया था अपने सिद्धांत में।
अब दूसरी अवधारणा की बात करते हैं, use and disuse of organs, अंगों का प्रयोग तथा अनुप्रयोग। क्या दर्शाया था इस तथ्य के अंदर, क्या बताया था उन्होंने कि यदि अंगों का प्रयोग अधिक मात्रा में जो एनिमल्स करते हैं, यदि अंगों का प्रयोग अधिक मात्रा में जो एनिमल्स करते हैं तो उनके अंगों में अधिक विकास होता है, उनकी अधिक वृद्धि होती है। और जिन अंगों का प्रयोग कम मात्रा में होता है तो उन अंगों का धीरे-धीरे ह्रास हो जाता है, वो अंग नष्ट हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं, रह जाते हैं तो वो सिर्फ केवल एक अवशेषी अंगों के रूप में रह जाते हैं, जिनका बॉडी के अंदर कोई वर्क नहीं होता है, जिनका शरीर के अंदर कोई महत्व नहीं होता है, केवल वही अंग रह जाते हैं जो एक अवशेषी अंग के रूप में होते हैं। तो क्या दर्शाया था उन्होंने इस तथ्य के अंदर, यदि अंगों का प्रयोग करते हैं तो वो अंग विकसित होते हैं, उनका विकास होता है। अगर जिन अंगों का प्रयोग नहीं करते हैं तो वह अंग विकसित नहीं होते हैं, धीरे-धीरे वो ह्रास हो जाते हैं और वो ऐसे बन जाते हैं, अवशेषी अंग के रूप में रह जाते हैं, जिनका शरीर के अंदर कोई यूज नहीं होता है, कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ता है। अगर उन्हें शरीर से बाहर निकाल दिया जाए तो व्यक्ति आसानी से जीवित रह सकता है। इस तथ्य का भी वर्णन लैमार्क ने अपनी थ्योरी में दिया था। नेक्स्ट अवधारणा की बात करते हैं अब, इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स, उपार्जित लक्षणों की वंशागति। क्या दर्शाया था इसमें? उपार्जित लक्षणों की वंशागति में क्या बताया था इन्होंने? ये बताया था कि एनिमल्स के अंदर इतना परिवर्तन आ जाता है कि उस परिवर्तन में उनकी जनरेशन के अंदर विशेष बदलाव आ जाते हैं, और वो बदलाव कभी-कभी इतने हो जाते हैं कि वो जनरेशन अपने पेरेंट्स से डिफरेंट हो जाती है, भिन्न हो जाती है, अलग हो जाती है। और जो इतने परिवर्तन आ जाते हैं वही परिवर्तन जनरेशन टू जनरेशन आना शुरू कर देते हैं और वो वंशागत का रूप धारण कर देते हैं। इसीलिए इसे उपार्जित लक्षणों की वंशागति भी कहा जाता है, इसीलिए इसे उपार्जित लक्षणों का सिद्धांत भी कहा जाता है। यानी वातावरण में जीवों के अंदर जो प्रभाव पड़ता है उसके माध्यम से या वातावरण के माध्यम से जो जीवों की शारीरिक संरचना में बदलाव आ जाता है, तो बदलाव इतना आ जाता है कि उनकी शारीरिक संरचना में भी परिवर्तन आ जाता है। और वो परिवर्तन कभी-कभी इतना हो जाता है कि उनकी जनरेशन उनके पेरेंट्स से भिन्न दिखाई देती है, जिससे नई जीव जातियों का भी विकास हो जाता है, नई जीव जातियां जनरेट हो जाती हैं।
और जब वो नई जातियाँ बन जाती हैं तो उन जातियों से उनकी नेक्स्ट जनरेशन के अंदर आना शुरू कर देता है, वही लक्षण वंशागत बन जाते हैं। इसी के लिए उपार्जित लक्षणों की वंशागति भी कहा जाता है। इन अवधारणाओं को लेते हुए लैमार्क ने कुछ उदाहरण भी दिए, कुछ साक्ष्य भी प्रस्तुत किए अपने सिद्धांत को सफल बनाने के लिए। वो कौन-कौन से उदाहरण उन्होंने दिए थे हम और आप अच्छे ढंग से जानते हैं। उन्होंने जिराफ का एग्जाम्पल दिया था। क्या दर्शाया था जिराफ के विषय में? ये बताया था कि जो जिराफ के पूर्वज थे वो कैसे थे, छोटी गर्दन वाले थे। उन्होंने ये एग्जाम्पल कहां से लिया था? अफ्रीका के घने जंगलों से लिया था। क्या बताया था इस तथ्य के अंदर, इस अवधारणा के अंदर क्या दर्शाया था इस उदाहरण में कि अफ्रीका के घने जंगलों में जब सूखा पड़ गया, अकाल पड़ गया, तो छोटी-छोटी वनस्पतियां नष्ट हो गई। जब छोटी-छोटी वनस्पतियां नष्ट हो गई तो उन जिराफ के लिए खाने के लिए फूड नहीं रह गया, वनस्पतियां नहीं रह गई, तो क्या रह गया उस जंगल के अंदर? बड़े-बड़े पेड़ रह गए, बड़े-बड़े वृक्ष रह गए। उन वृक्षों की पत्तियों को खाने के लिए वो अपनी गर्दन को ऊंचा करते थे, अपने आगे वाले पैरों का सहारा लेते थे। जब भूख लगती है किसी भी एनिमल के लिए तो वो सब कुछ प्रयास करता है। वनस्पतियां तो समाप्त हो चुकी थीं, लेकिन जो वृक्ष थे उन वृक्षों से फूड लेने के लिए उन्हें गर्दन को ऊपर उठाना पड़ता था, पैरों को खींचना पड़ता था ऊपर के लिए। लगातार पैरों के बीच में तनाव आता गया, उनकी गर्दन में तनाव आता गया, जिससे उनकी गर्दन लंबी हो गई। क्या दर्शाते हैं ये लैमार्क? यदि अंगों का प्रयोग करते हैं तो अंग विकसित होते हैं। इसी तरीके से उन्होंने बताया था कि जिराफ ने अपनी गर्दन का प्रयोग किया, अपने पैरों का प्रयोग किया, इसलिए उनके आगे वाले पैर लंबे हो गए और उनकी गर्दन भी लंबी हो गई। ये दर्शाया था इन्होंने। एक एग्जाम्पल और भी दिया था इन्होंने। कौन सा एग्जाम्पल दिया था? ये बताया था सर्पों के पैर पहले थे, हजारों वर्ष पीढ़ियों, हजारों वर्ष पहले सर्पों के पैर थे, हजारों पीढ़ियों से पहले सर्पों के पैर थे। जो वर्तमान के सर्प हैं इनके पूर्वजों के पैर थे।
और जब ये सर्प पैरों से चलना इन्होंने बंद कर दिया, क्यों चलना बंद कर दिया? चलना इसलिए बंद कर दिया कि जब ये बिल के अंदर प्रवेश करते थे, किसी अपने आवास के अंदर प्रवेश करते थे, झाड़ियों से होकर के गुजरते थे, तो उनके पैर चलने में बाधाएँ उत्पन्न करते थे। इसलिए उन्होंने पैरों से चलना बंद कर दिया, पैरों को ऊपर समेट लेते थे और संपूर्ण बॉडी से चलना शुरू कर दिया, जिससे उनकी बॉडी के अंदर लंबाई बढ़ गई। और धीरे-धीरे जब उन्होंने पैरों से चलना ही बंद कर दिया तो ऐसी कंडीशन में पैर विलुप्त हो गए। ये दर्शाया था इन्होंने और अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था। लेकिन इनके सिद्धांत में कुछ कट आलोचक भी थे। वो आलोचक कौन-कौन से थे? एक साइंटिस्ट थे कुबियर, एक बीजमान थे। इन्होंने इनके सिद्धांत की आलोचना की थी। क्या बताया था इनके सिद्धांत में, क्या कमी है इनके सिद्धांत के अंदर, किसका पालन नहीं करता इनका सिद्धांत? कुबियर ने क्या दर्शाया था कि लैमार्क कहते हैं कि अंगों का प्रयोग करते हैं तो अंगों की वृद्धि होती है, यदि अंगों का प्रयोग कम मात्रा में होता है तो वो अंग ह्रास हो जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। तो कुबियर ने क्या दर्शाया था, क्या बताया था कि एक पढ़ने वाला स्टूडेंट, एक पढ़ने वाला छात्र अपनी आँखों का सबसे ज्यादा प्रयोग करता है, सबसे ज्यादा यूज करता है अपनी दृष्टि के लिए, लेकिन उसकी दृष्टि निरंतर कमजोर होती जाती है। यहां पर लैमार्क का सिद्धांत विफल होता है। जबकि एक पढ़ने वाले, जबकि लैमार्क के सिद्धांत के अनुसार यदि अधिक प्रयोग की जाती है उनकी आँखों की दृष्टि के लिए, तो कंडीशन क्या होनी चाहिए? उनकी आँखों का प्रयोग अधिक मात्रा में होता है तो इनके सिद्धांत के अनुसार क्या होना चाहिए? उनकी आँखें तीव्र होनी चाहिए, उनकी दृष्टि तीव्र होनी चाहिए। लेकिन ऐसा कदापि नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। उनकी आँखें कमजोर हो जाती हैं। यहां पर इनका सिद्धांत विफल होता है। और भी एग्जाम्पल बताए थे, एक एग्जाम्पल दिया था, पहलवान की जो मांसपेशियाँ होती हैं वो मजबूत हो जाती हैं, स्ट्रांग हो जाती हैं, लेकिन उनकी जनरेशन के अंदर जो मांसपेशियाँ आती हैं वो स्ट्रांग नहीं होती हैं। यहाँ पर भी उनका सिद्धांत विफल होता है। इन्होंने दर्शाया था उपार्जित लक्षणों की वंशागति के अंदर, क्या दर्शाया था वंशागति के अंदर?
जो पेरेंट्स के अंदर करेक्टर होते हैं वो जनरेशन टू जनरेशन अगर बदलाव आ जाते हैं तो जनरेशन टू जनरेशन वंशागत बन जाते हैं। लेकिन पहलवान की जो मांसपेशियां थीं उन मांसपेशियों के लक्षण उनकी जनरेशन के अंदर नहीं आते हैं, इसलिए इनका ये सिद्धांत यहां पर भी विफल हो जाता है। एक आलोचना सबसे गहरी वीजमान ने भी की थी। इस आलोचना पर लैमार्क के लिए विशेष आघात पहुंचा था। क्या आलोचना की थी, क्या दर्शाया था इस आलोचना में? वीजमान ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, प्रैक्टिकल किया था, प्रयोग किया था। किस पर प्रयोग किया था? चूहों के ऊपर प्रयोग किया था। चूहों की वो 20 पीढ़ियों तक, 20 जनरेशन तक उसकी पूंछ काटते रहे, लेकिन फिर भी उनकी जनरेशन में पूंछ की संरचना आती रही। क्या था ये? क्या कहना चाहते थे वीजमान? वीजमान ये कहना चाहते थे कि लैमार्क कहते हैं यदि हम अंगों का प्रयोग नहीं करते हैं तो वो अंग हिरास हो जाते हैं, सदा के लिए नष्ट हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। वीजमान कहते हैं ऐसा नहीं होता है, ऐसा तब होता है जब उसके जर्म प्लाज्म के अंदर जो करेक्टर नष्ट हो जाते हैं, तब ऐसा होता है। तो जब वीजमान ने 20 पीढ़ियों तक चूहों की पूंछ काटते रहे और क्या देखा कि प्रत्येक जनरेशन के अंदर उनकी पूंछ आती रही। और जब 21वीं पीढ़ी के लिए उन्होंने देखा कि उस पीढ़ी के अंदर उतनी ही बड़ी टेल आ गई, उतनी बड़ी पूंछ आ गई जितनी कि एक नॉर्मल चूहे के अंदर होती है, तो ये प्रूफ कर दिया कि ऐसा नहीं होता है कि यदि हम अंगों का प्रयोग करना नहीं चाहते थे, पूंछ को समाप्त करना चाहते थे, लेकिन फिर भी पूंछ उनकी जनरेशन के अंदर आती रही। और क्या बताया था ये पूंछ क्यों आती रही वीजमान ने? कि इनके जर्मप्लाज्म के अंदर ये करेक्टर था, इसलिए उनकी पूंछ आती रही। यदि ये जर्मप्लाज्म के अंदर ये लक्षण नहीं होता तो इनकी पूंछ सदा के लिए नष्ट हो जाती है। ऐसा नहीं है कि अंगों का प्रयोग करते हैं तभी अंग विकसित होते हैं। अगर जर्मप्लाज्म के अंदर जो करेक्टर होते हैं, जो लक्षण होते हैं, वो विकसित अवश्य होते हैं, वो जरूर आते हैं और वो जनरेशन टू जनरेशन वंशागत भी बन जाते हैं। इस वीजमान की आलोचना ने लैमार्क के लिए विशेष आघात पहुंचाया और ये वीजमान ने अपनी इस आलोचना के आधार पर इनके सिद्धांत को विफल बना दिया, विफल बना दिया। इसके अलावा कई एग्जाम्पल भी हैं, और भी एग्जाम्पल हैं, कई साइंटिस्टों ने एग्जाम्पल दिए हैं। क्या दर्शाया है?
ये भी दर्शाया है कि ह्यूमन बीइंग्स जो मेल होते हैं वो निरंतर जीवन भर सेविंग करते रहते हैं, लेकिन फिर भी उनकी जनरेशन के अंदर सेविंग आती है। ये भी एग्जाम्पल दिया था साइंटिस्ट ने, वैज्ञानिकों ने ये भी एग्जाम्पल दिया था। और भी एग्जाम्पल दिए थे कि एक छोटी बच्ची के नाक कान छिदवा दिए जाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी जनरेशन के अंदर नाक कान छिदे हुए नहीं आते हैं। तो इस तरीके से कई ऐसे एग्जाम्पल उनके सामने आ गए और उनके सिद्धांत के लिए विफल बना दिया। इन सारे जवाबों को सुनने के बाद में लैमार्क के लिए विशेष आघात पहुंचा और उनका सिद्धांत विफल करा दिया, विफल बना दिया। Thank you, धन्यवाद। बच्चों, जिनके ये वीडियो समझ में आई है वो इसे सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। Thank you.